इस वीडियो में हम डिस्टेंस के बारे में पढ़ेंगे और डिस्प्लेस्मेंट के बारे में पढ़ेंगे और वीडियो के एंड में इस वीडियो से रिलेटेड पजल है जो आपको सौल्ट करना है तो चलिए वीटियो को स्टार्ट रगते हैं तो जिस जगह से हम स्टार्ट करेंगे अपनी ट्रेवल तो इसको हम इनिशल पॉइंट केते हैं और जिस जगह पर जिस पॉइंट पर हम अपनी ट्रेवल अपना पात खतम करेंगे हम इसको final point यहां final position कहते हैं तो start करते हैं initial point से हम initial point से spread गए 5 km और उसके पाद हम spread गए 9 km final point तक तो यहां पर total distance क्या हुआ हमारा बस simply total distance वो होता है जितना भी distance हमने cover किया है इसको हम add करते हैं तो distance हमारा हो गया 5 plus 9 equals to 14 km पर अगर हम यहां पर displacement की बात कहें कि इतने cover किये हुए distance में displacement क्या हुआ तो displacement एक distance तो है पर किसी particular direction में तो हम एक line कीचेंगे initial point से final point तक इसको हम arrow से जायर कहेंगे क्योंकि displacement vector quantity है और vector quantity को हम arrow से जायर करते है और जितना भी हमने यहां पर distance cover किया means directionally distance जो है वो है हमारा 10 km तो इसलिए displacement भी 10 km हुआ अगर हम किसी ऐसे बात की बात करें जो बिलकुर linear तो इसकी initial point से हम start करेंगे travel करना तो जितना भी हमने travel किया है वो है 12 km तो इसका distance हुआ 12 km और अगर हम displacement की बात करें तो displacement भी same ही होगा क्योंकि हमने जितना भी distance cover किया है वो एक ही direction नहीं है उसकी initial और final point हमें straight मिल रही है तो इसलिए हम यहां पर displacement को भी उतना ही show करेंगे पर arrow से जायर करते हैं हम displacement को हम यहां पर direction को भी mention करना पड़ेगा direction find करते हैं north, west, south, east हमारा direction है east तो हम यहां पर लिख सकते हैं कि displacement 12 km towards east हम यहां से पता चल रहा होगा कि displacement distance है किसी particular direction में from initial point to final point अब हम curve path में travel करते हैं जितना भी हमने travel किया वो सारा हमारा distance में शामी होगा और किसी particular direction में जो distance है वो हमारा displacement में शामी होगा अब आपके लिएक puzzle है find the value of displacement when the body is moving along circular path and the length of circle is 5 meters अब आपको ध्यान में ये बात रखनी होगी कि हम displacement find करना चाहते हैं तो हमें initial से final position तक distance मालम करना होगा और आप अपना answer comments में जरूर लिखेगा अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आई तो से like और share जरूर कीजे और subscribe कीजे मेरे चैनल फलक learning group को अगर आपके पास इस वीडियो के related कोई question है तो वो आप comments में जरूर लिखेगा और इस वीडियो को पुरा देखने के लिए Thank you very much